चलो बच्चों, तो आज हम लोग SS में चप्टर नंबर 17 शुरू करते हैं, जो चप्टर का नाम है Economic Problems and Challenges, Poverty and Unemployment देखो आपको पता है कि हमारी कंट्री, इंडिया कंट्री जो है वो Developing Country कहलाती है, हमारी Economy, Developing Economy है Developing का मतलब क्या, कि अभी पूरी तरह से Developed नहीं है अभी दीरे-दीरे Developed हो रही है, तो ऐसी Developing Economy कहलाती है और ऐसी Developing Economy में हमेशा कोई न कोई तरह के Problems और Challenges होते ही रहते हैं, जैसे कि हमारी इंडिया में भी है हमारी इंडिया में भी बहुत सारी Problems है जैसे कि Population की Problem, है ना, दूसरा Poverty, Unemployment मतलब कि Poverty मतलब गरीबी, Unemployment मतलब बेरोजगारी इसके लावा Terrorism की Problem, Corruption की Problem, Black Money की Problem Stervation की Problem, Stervation मतलब कि भूख मरा कहलाता है कि यहाँ पर लोगों के पास खाने पीने के लिए भी पूरी चीज है नहीं होती तो ऐसी कितनी सारी Problems वो हमारी इंडिया में है, है ना और उन Problems में से इस चैप्टर में हमें दो मेन Problems के बारे में समझना है Poverty और Unemployment के बारे में कि जिनमें सबसे पहले हम लोग समझे है वो है Poverty के बारे में ठीक है सबसे पहले Poverty के बारे में समझे कि गरीबी उसे क्या कहते है उसकी proper अगर definition समझे तो यह कहा जाता है कि When a large number of people are deprived of satisfying their basic and essential requirement of the life such as food, clothes, shelter, education and health services Such a situation is known as comprehensive poverty and people living in such a condition in a society are called poor मतलब यह कहलाया कि जब हमारी country में बहुत सारे लोग अपनी basic और essential requirements भी पूरी न कर पाते हो अपनी जरूरी चीज हैं जैसे कि food, clothes and shelter हम लोग simple में उसे कहते है ना रोटी, कपड़ा और मकान food, clothes and shelter यह भी पूरे नहीं कर पाते हो और इनके अलाबा education और health services भी उन्हें पूरी न मिलती हो भाई यह चीजें भी उन्हें अगर पूरी न मिलती हो तो वह condition कहलाती है comprehensive poverty मतलब कहलाती है भारी गरीबी है यह और इस condition में रहने वाले लोगों को कहा जाता है poor वरबन यह poverty कहलाती है ना अब इसके लिए पता है government हमेशा जो है वह एक तरह की poverty line create करती है poverty line मतलब कि एक तरह की limit नकी करती है expenses के according income के according food के according अलग-अलग way में एक तरह की limit fix होती है कि जैसे कि अगर income की limit fix होती हो तो सरकार हर साले इंकम की limit fix करती है कि भाई समजो सरकार ने income की limit fix की मैंने के 5000 कि पांच जार रुपए तो इसका मतलब कि जो person मैंने के 5000 रुपए यह उससे ज्यादा कमाता है न तो वो person poor कह लाया नहीं ठीक है न और जो person उस 59 से कम कमाता हो participant पूरे नहीं कमा पाता हो तो वह person फिर पूर केला आए ऐसे government decide करती है ना वरबन और सिर्भ income नहीं expense के ऊपर भी जो जरूरी चीजें जो भी चाहिए होती हो हर एक person को तो उसके लिए हर एक person पूरे महिने में कितने रुपए का खर्चा करता है कि अगर वह minimum उतने रुपए का खर्चा भी न कर पाता हो तो मतलब वो पूर कहलाता है ठीक है ऐसे जो है वो government fix करती है और उसके बावचुद हमारी इंडिया में बहुत सारे करोडों लोग ऐसे हैं कि जो लोग ये government ने जो limit fix किया ना उसके under में है जो कहलाते हैं below poverty line BPL कहलाते हैं below poverty line ये poverty line मतलब जो सरकार ने fix की है income या expenses वो poverty line कहलाती है और उसके under रहने वाले बहुत सारे लोग हैं और जिनमें हम लोग पहला topic पढ़ें कि people living below poverty line कि ये poverty line के under रहने वाले मतलब जनरल ये जो poor people कहलाते हैं उन poor people की condition कैसी होती है उनके characteristic क्या होते हैं वो हम लोग समझें कि जैसे की लिखा हुआ है कि they are not able to get two meals a day कि उने दिन का दो वक्त का खाना भी नहीं मिलता है उनकी ये condition उनके ये characteristic होता है कि उनने दिन का दो वक्त का खाना भी पूरा नहीं मिलता है they suffer from the problem of unavability of the dwelling places unavability of dwelling places मतलब कि रहने के लिए पूरी जगह भी इने मिलती नहीं है बरवन कि इने properly जो क्या कह सकते हैं कि पक्का गर हो मकान हो ऐसा भी इने मिलता नहीं है और इसी वज़े से जो next कहते हैं they forced to live in shabby and slum areas इनके पास पक्के मकान पक्के गर नहीं होते और इनकी वज़े से इने ऐसे shabby और slum areas में मतलब कि ऐसे जूपड़ पटे वाले area उमें ऐसे गंदगी वाले area उमें इने रहना पड़ता है और वह न जब अधस्ती लिए रहना पड़ता है वहाँ पर फिर जैसे कहते हैं कि their income is less than determined income मतलब इनकी इनकम जो determined income मतलब जो नक्की की गई income है न गवर्मेंट जैसे fix करती है कि अरे परसंग की इतनी इनकम तो होनी चाहिए तो उसे नक्की की गई इनकम से ही इनकी इनकम हमेशा कम होती है and life span is less than average life span इनका life span भी average life span या तो average life expectancy से कम होता है सरकार ये भी तो हर साल decide करती है न कि वही हमारे country की average life expectancy कितनी है मतलब हर एक person averagely कितनी age तक जिन्दा रहता है कि जिसे हमारी country में कहा जाता है कि averagely 65 to 70 है कि हर एक person averagely 65 to 70 तक जिन्दा रहता है लेकिन इन में जिब जो poor person क्यलाते हैं उनकी average life expectancy भी हमेशा कम रहती है कम मतलब कि अगर averagely लोग 65 to 70 तक जीते हैं तो इन लोगों की average life expectancy वो सिर्फ कितनी रहती है तो 40 से 50 साल तक भरवन दूसरा कि illiterate ये poor person ज्यादा तर illiterate होते हैं कि इन्हें कोई भी तरकी education नहीं मिल पाती केवन छोटी age में ही जो बच्चों को education मिलनी चाहिए न तो उस education की उमर में वो लोग जो है वो कोई न कोई काम के लिए या कोई न कोई मजदूरी के लिए चड़ जाते हैं भरवन वो काम में जोड जाते हैं और इसकी वज़े से इन लोगों को proper education नहीं मिलती और ये लोग ज़्यादा तर illiterate रह जाते हैं then they suffer from various diseases कि इन्हें properly food भी नहीं मिलता और food ना मिलने की वज़े से जो ज़रूरी nutrition इनकी body के लिए चाहिए होते हैं वो इनको मिलते नहीं हैं और ऐसे malnutrition की वज़े से मतलब nutrition की कमी की वज़े से इन में हमेशा कोई ने कोई बिमारियां रहती हैं वरवन एक तो यह रहते हैं जूपड़ पटी जैसे गंदे एरियाओं में वरवर गंदी की की आसपा साफ सफाई नहीं होते पूरा खाना नहीं मिलता साफ पानी नहीं मिलता इनको और इनकी वज़े से इन में हमेशा कोई ने कोई बिमारियां लगी रहती है एन्ड डैध रेट इस हाई और इसकी वज़े से ही ऐसे पूर पीपल का डैट रेट भी बाकी के कमपरिजन में हमेशा ज्याधा होता है इनकी डैथ भी बाकी के कमपरिजन में ज्याधा ही रहती है तो यह condition क्यालाई न हमारे यहां पे जो poor people रहते हैं तो generally उनकी condition ऐसे होती है, अब उसके बाद एक topic है, जो topic आता है measurement of poverty, measurement of poverty इसका मतलब कि हमारी country में poverty को कैसे measure किया जाता है, कैसे count किया जाता है, कि में कितने लोग poor हैं और कैसे उने count करेंगे, तो generally poverty count करने के लिए दो चीजों पे ध्यान दिया जाता है, यहां पे two ways में, मतलब कि दो तरीके से poverty count होती है, पहला कि on the basis of expenditure behind various commodities और services by a family, और दूसरा on the basis of total income of the family, मतलब कि यहां पर जो poverty decide होती है, ना कि पहली expenditure के उपर, on the basis of expenditure, कि कोई भी family अपने लिए जरूरी जो भी commodities या services होती है, जो भी जरूरी चीज़े होती है, उनके पीछे हर महीने कितना खर्चा कर सकती है, तो उसके according जो वो poverty decide होती है, या तो फिर income के according भी poverty decide होती है, कि जिसमें government fix करती है कि हर महीने की इतनी income उन लोगों की है या नहीं है, और इसी के हिसाब से फिर poverty के और दो टाइप बन जाते हैं, पोवर्टी के दो टाइप बन जाते हैं, absolute poverty and relative poverty, तो absolute poverty किसे कहते हैं, ध्यान से जुनना है इसमें, कि absolute poverty मतलग वो कहला है, कि जिसमें government एक poverty line decide करती है, expense के according और income के according, कि poverty line decide करती है, और उस poverty line के under जो भी लोग आते हो न, मतलब सरकार ने अगर कोई expenses fix किये हो, कि हर महीने के इतना खर्चा दो, हर एक family को करना चाहिए ही, मरबन तो वो उस खर्चे के लिए भी जिन लोगों के पास पैसे नहीं हो, मतलब जो person महीने का उतने रुपए का खर्चा भी अगर नहीं कर पाता हो, तो वो person absolute poor कहलाता है, और उसकी ये condition, वो absolute poverty कहलाती है, मरबन न, मतलब absolute poverty मतलब ये कहलाई कि जिसमें government ने एक चीज़, एक line, poverty line decide की हो, और उस line के अंडर में जो भी लोग आते हो, उसके अंडर में जो भी लोग रहते हो, तो वो absolute poor कहलाते हैं, ठीक है, और relative poverty, कि relative poverty किसे कहते हैं, तो संचो यहाँ पर relative poverty वो government decide नहीं करती, ये society के लोग, मतलब कि हम लोग ही इस relative poverty को decide करते हैं, सरकार ऐसी poverty को मानती नहीं है, मतलब क्या, कि देखो, इस society में जो है, वो हम लोग ही, अलग-अलग तरके class बना लेते हैं, सोसाइटी में अलग-अलग तरके class बना लेते हैं हम लोग, कि जैसे कि ये rich class है, ये rich लोग हैं, फिर poor class अलग, फिर middle class अलग, फिर middle class के अंदर ही आता है, ये upper middle class, ये lower middle class, ऐसे class वो हम लोग ही तयार कर लेते हैं, होता है न ऐसा, और इनकी वज़े से क्या हो जाता है, कि फिर लोगों के बीच में एक तरकी comparison शुरू हो जाती है, आप जैसे एक example समझो, कि suppose कोई person अगर जो है, वो महीने के 10,000 रुपए कमा रहा है, कितना महीने के 10,000 अगर कमा रह है वो, तो absolute poverty के हिसाब से अगर हम लोग समझे न, तो वो person poor नहीं कहलाया, क्योंकि सरकार ने ये decide किया था, कि महीने के 5,000 रुपए, ये poverty line उसने decide की, government ने क्या decide की, महीने के 5,000 रुपीज, ये जो है वो poverty line, मतलब जो 5,000 से कम कमाता हो, वही poor कहलाया, दूसरा कोई नहीं, तो generally, जो महीने के 10,000 रुपए कमा रहा है, वो government की नजर में तो poor नहीं है, भरवर न, वो तो 5,000 से जादा ही कमा रहा है, लेकिन वहीं, अगर कोई society में, कोई महीने के 20,000 रुपए कमा रहा है, तो जो 20,000 कमाने वाला होगा न, उसके सा comparison करे न, तो वो 10,000 कमाने वाला जो अब actually वो poor नहीं है, लेकिन comparison से ये पता चला न, फिर वैसे ही, अगर कोई person जो है, वो महीने के 50,000 रुपए कमा रहा है, तो उस 50,000 के सामने में, वो 10,000 कमाने वाला भी और वो 20,000 कमाने वाला भी, दोनों ही person poor हो गया, क्योंकि वो तो महीने के 50,000 कमा रहा है, तो उसके comparison म पूर ही कहला है, बरुबर न, और इनके अलावा, अगर कोई person जो है, वो महीने के 1,00,000 कमा रहा है, तो उसके सामने फिर वो 10,000 कमाने वाला, 20,000 कमाने वाला या 50,000 कमाने वाला भी poor ही कहला है, ठीके न, एक लाग कमाने वाला, तो उसके सामने तो वो 10,000 और 20,000 कमाने वा नहीं है लेकिन comparison से उन्हें poor माना जाता है तो ऐसी poverty relative poverty है यह relative poverty में सरकार नहीं मानती है हम society में हम लोग तयार करते हैं उसे और वन सरकार नहीं कहती के यह poor है सरकार तो जिफ लिमिट नक्की करती है 5000 रुपए कि जो 5000 से कम हो वही पूर कहला है लेकिन society में हम लोग जो decide करते हैं वो इतरकी relative poverty कहला है लोग difference पदा चल रहा न कि absolute poverty और relative poverty किसे कहते हैं absolute poverty जैसे government decide करते हैं एक लिमिट हो और relative poverty relative poverty comparison से हम लोग decide करते हैं government में आई बात समझ में आप देखो इनी poverty के according फिर दूसरा topic आता types of poor poor के types जिन में आता है ruler and urban poor कि ruler मतलब क्या ruler मतलब कहलाता है village area गाहों में रहने वाले जो poor person हो और urban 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 मतलब कहलाता है city area ठीक है कि जो city में रहने वाले poor person हो और आई बास समझ में तो यहां एक चीज समझो इससे पहले एक बात यह समझो के government हर हर जो है वो दस दस सालों में census करती है पता है ना हर दस सालों में census होता है मतलब कि जन गरना होती है पूरी population की counting होती है जो लाश्ट counting होई थी 2011-12 में अब उसके बाद अगले साल 2021 में ऐसा होगा ना तो 2011-12 में जब यह counting होई थी ना तब गवर्मेंट ने जो है वो एक लिमिट decide की थी जो poverty line जैसे कहा जाता है उस लिमिट के हिसाब से के पूर परसन जो रूलर एरिया में रहते हो मतलब कि जो गाहों में रहने वाले लोग है ना कि उसमें पर परसन 816 रूपीज और पूरी फैमिली अब गवर्मेंट पता फैमिली किसे कहती है तो गवर्मेंट फैमिली मानती है कि जिसमें कम से कम पांच लोग रहते हो पांच लोगों की फैमिली तो उसे वो गवर्मेंट मानती है मतलब के पर फैमिली अगर मंतली 4080 रूपीज कितन ठीक है यह poverty line 2011 में government ने decide की थी कि विलेज एरिया में ruler एरिया में रहने वाले जो लोग हैं वो अगर monthly पूरी family के लिए 4080 रूपीज अगर वो expense करते हैं तो वो poor नहीं कहला है और वो expense किस पर करेंगे अपने basic need pay न सबसे पहले कि जिनके पास पैसे न हो तो अपना खाना पीना चोड़ कर पहले entertainment के लिए के movie देखने जाएं गूमने पिरने जाएं उसके लिए पैसे खर्च करेंगे नहीं न सबसे पहले तो पैसे खर्च होंगे किस के उपर तो अपने खाने पीने अपने education अपने health इनके उपर न तो जो family monthly अगर 4080 rupees का expense करती है न तो वो family फिर poor कहलाई नहीं ठीक है यह ruler area के लिए और urban area के लिए मतलब के city के लिए यह limit decide होई थी 5000 और person 1000 rupees और पूरी family के लिए 5000 rupees मतलब के जो family वो जो है वो monthly 5000 rupees अगर expense करती हो अपनी need के लिए तो वो family poor कहलाई नहीं यह सरकार ने decide किया था न 2011 में और इनके हिसाब से भी 2011 में हमारी पूरी country में 27 करोड पीपल मतलब के 27 करोड लोग वो below poverty line थे वो poor कहलाते थे 2011 में यह जो है वो counting थी 27 करोड पीपल 2011 में ऐसे थे कि जिनके पास महिने के जो है वो 5000 यह 4000 रुपए भी खर्च करने के लिए नहीं थे कितना बड़ा नंबर है यह 2011 में 27 करोड पीपल मतलब अगर पूरी population के approximate देखे न तो वो 21.9 percentage के आसपास कुछ कहलाते हैं तो इतना बड़ा जो है इतनी ज्यादा poverty वो हमारे यहां पर है इंडिया में न अब अब next year 2021 में फिर से census होगा फिर से यह बाते पता चलेगी तो उसके बाद फिर और clarification होगा और जब चीज़ें clear होगी कि अब यह poverty दस सालों में बड़ी है या दस सालों में कम हो गई वो पता चलेगा न अगले साल और अगर स्टेट वाइज देखो न तो स्टेट वाइज पूरी इंडिया में सबसे पूर स्टेट जिसमें poverty सबसे ज्यादा है वो श्टेट है तो सबसे ज्यादा poverty वो श्टेश गड़ में है और सबसे कम poverty अगर कोई स्टेट में देखो न तो सबसे कम poverty वो गोवा में है कहां पर गोवा में सबसे lowest poverty स्टेट वो कहलाता है कि जहां पर 5.9 मतलब सब 5 परसंटेज ही लोग वहाँ पर पूर है और कोई भी नहीं तो सबसे कम पोवर्टी वाला स्टेट वो याद रखना गोवा है और सबसे ज्यादा पोवर्टी जहां पर है वो 36 गट हमारे गुजरात में अगर पोवर्टी देखी जाना तो हमारे गुजरात में 16.63 परसंटेज लोग पूर हैं यह भी बहुत बड़ा नंबर कहला है ऐसे स्टेट से हैं 36 गट आसाम उत्तर प्रदेश मनिपूर बिहार अरोणाचल प्रदेश जारखंड और इस्सा यह सब स्टेट से हैं कि जहां की पोवर्टी 30 परसंटेज से भी ज्यादा है ठीक है यह नाम ध्यान रखना है और इनके हिसाब से अगर आप लोग अर्बन पू 12 करने वाजने या फार्म लेबरर्स रिकेंट में इस्सारी काम करने वाले लोग जोटेज़यं से इनदेश्टिव से घर करने वाले लोग फार्मर बेचने के हम सिर लिए उनापंग लाब भीख मांगने वाले लोग या फिर फॉर्स लेबर्स जिनने जबर्दस्ति से काम करवाय जाता चो टी एज में जिनको काम पर लगवा दिया जाता है या तो फिर जो माउंटेन या फॉरेस्ट इरियाों के बीच मे रहने वाले लोग जंगलों के बीचों वी जो आदिवासी रहते हैं या जो पाड़ों के बीच में पाड़ों के अंदर जो लोग रहते हैं तो ऐसे भी यह poor person क्यालाते हैं, यह सब ruler poor में आते हैं, गाउं में ऐसे लोग जादा मिलते हैं जो poor हो, और urban area में, मतलब city area में कैसे लोग जादा मिलते हैं, जो poor हो, तो generally जो temporary laborers होते हैं, या तो फिर जो डेली वेजिस पे काम करते हैं वो, मतलब ऐसे मजदूर जो डेली वेजिस पे, रोज की मजदूरी पे काम करते हैं, जिस दिन काम मिला, तो उस दिन पैसे मिलेंगे, जिस दिन काम नहीं मिला, तो उस दिन पैसे नहीं मिलेंगे, ऐसे लोग, या फिर डॉमेश्ट या तो गैरेज पे काम करने वाले लोग बैगर्स जो भीक मांगने वाले वह ऐसे लोग जो अपनी बेजिक नीड जरूरी चीज़ें भी खरीद न पाते हो तो वह परसन वह अर्ळन पूर कहला है आं सिटी में ज्यादतर ऐसी कंदिशन देखने को मिलती है तौब प्वोर परसन के बारे में तोس अमझा अब एक हमारा पॉंट आता है वह पॉइंट है reason of poverty, poverty का reason कि हमारे यहां पर क्यों इतनी ज्यादा poverty है, तो उनके main reason अगर समझा न, जिनमें सबसे पहला reason आता है, वो आता है decrease in income from agriculture, सबसे पहला reason कि हमारे यहां पर agricultural country होने के बावजूद, हमारे इंडिया country वो agricultural country है न, लेकिन उसके बावजूद हमारे यहां प facilities नहीं है, आज बी पानी के लिए लोगों को farmers को बारिश के उपर depend होना पड़ता है, नहीं नहीं technology नहीं आज भी पुरानी technology से, हाथ से काम हुता है farmers का, ठीकिकिन खेतों में आज भी हाथ से काम किया जाता है, टेकनोलोजी से नहीं, तो इंकी वयजे से, इतना ज़्यादा development न होने की वज़े से agriculture में उनकी income हमेशा कम रहती है तो वो लोग अपनी growth नहीं कर पाते हैं अपनी poverty दूर नहीं कर पाते है वो उतना कमा और उतना ही खर्च हो जाता है बस ऐसी condition जो है वो उनके साथ चलती है समझा रहे बाद इनके बाद दूसरा हता है वो अदल lack of alternative employment के यह आपर हमारी इंडिया में approximately 62% से ज्यादा लोग आज भी इस farming में जुड़े हुए है और वह खेती में जुड़े हुए है कितने 62% population हमारे इंडिया में जितनी है वो उसके 62% अगर agriculture में जुड़े हुए है क्यों जुड़े हुए है क्योंकि उन्हें कोई other employment कोई दूसरा काम काज उन्हें मिलता नहीं है उनके बास कोई दूसरा काम है नहीं तो इसकी वाज़े से वह मजगूरी में इस खेती में जुड़े रहते है और वहां से तो वहां से उन्हें proper income भी नहीं मिल पाती फिर और क्यों उन्हें दूसरा काम नहीं मिल पाता क्योंकि उसका वो third reason भी यही कहते हैं कि lack of knowledge regarding other employment क्यों उन्हें कोई दूसरे employment दूसरे काम काज के लिए knowledge नहीं है कोई proper knowledge नहीं, कोई training नहीं, कोई जिए वो skill नहीं होती तो उन्हें सिर्फ खेती के अलावा और कुछ काम आता ही नहीं है तो इसकी वज़े से वो poor के poor ही रह जाते हैं, उसी condition में रह जाते हैं फिर आमेशा के लिए यह हो जाता है ना उनके साथ फिर दूसरा reason आता है, वो आता है due to increase in unproductive expenditure poverty का ये एक बहुत ही अजीब reason है, जो जादा दर इंडिया जैसी countries में ही है यहाँ पे लोगों का जो है वो unproductive expenditure बहुत ज्यादा है तो unproductive expenditure क्या कहते हैं, मतलब ऐसा खर्चा जो जरूरी नहीं है, compulsory नहीं है फिर भी लोग जो है वो ऐसा खर्चा करते हैं और खुद को करजे में डुबा लेते हैं जनरली ऐसा खर्चा जो orthodox mentality वाले लोग होते हैं, जो पुराने ख्यालात वाले लोग या तो फिर जो रीती रिवाज में मानने वाले लोग, तो ऐसे जो है वो अलग-अलग तर की रीती रिवाज की वज़े से, ऐसे क्या कह सकते हैं, पूराने जो है, वो सोच हो, उनकी वज़े से भी जो है, वो काफी सारे unproductive expenditures होते हैं जैसे एक example, कि जब कोई लड़की की शादी होती है, किसी के घर पे लड़की हो और अगर उसकी शादी हो, तो उसे शादी में कंपसरी दहिज देना पड़ता है, ठीक है न, ऐसा रिवाज हमारी इंडिया में बहुत बुरी तरह से है, और ये जो फिल दहिज देना पड़त है, तो उन farmers के पास, कोई जो poor people हो, उनके पास पैसे न होना तो भी उधार मांगकर भी उनको दहिज देना पड़ता है, ठीक है न, बाहर से उधार भी उनको मांगना पड़ता है, और वो उधार मांगकर चलो एक बार उनकी शादी तो हो गई, लेकिन उसके बाल फिर ऐसे कितने सारे जो है, वो दूसरे रिती रिवाज हैं, जिनमें ऐसा unproductive expense, बिना काम का ऐसा खर्चा होता है, कि जैसे अगर कोई festival आता है, कोई तैवार आता है, तो इसके घर पे ये बिजवाना है, इसके घर पे जो है, वो ये आमें रिती रिवाज पूरे करने हैं, होता कि नहीं, या अगर death के वक्त है, या तो फिर जो है वो birth के वक्त भी, किसी के घर अगर कोई बच्चा पैदा हुआ हो, तो भी अलग-अलग रिती रिवाज करते हैं, कि ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, फिर भले पैसे हो के नहों, ये चीज़े तो करना ही दारी में जो है, वो ये काम करते हैं, और इनकी वज़े से वो हमेशा ऐसे करजे में ही डूबे रहते हैं, वो खुद की प्रोग्रेस कर पाते, नहीं है, पोवर्टी से बाहर नहीं निकल भाते, या दूसरा रीजन आता है, वो आता है, इग्नोरेंस ओफ एकोनोमिक पॉलि या तो लोगों को पता ही नहीं चलता कि ऐसी कोई पॉलिसी चलती भी है सरकार की, कि जैसे अभी सरकार की कोई पॉलिसी चल रही है, कि कुछ टाइम के लिए जो है, वो जितने भी पूर परसन है न, तो उन सब को जो है, वो फ्री में अनाज दिया जाएगा, सरकार ऐसा काम करती है कि जनरल ये ऐसे लोगों के लिए जो है वो ये फैर प्राइस शॉप मतलब के राशन की दुकान शुरू करती है उसे फैर प्राइस शॉप कहते हैं सबके पास राशन काड होता है तो उस राशन काड के थ्रू ऐसी राशन की दुकान पर एकदम लू प्राइस में जो ह अगर कोई अनाज खरीदने जा रहे हो तो वह अनाज अगर आपको 40-50 रुपए किलो मिलता है, अगर कोई राइस चावल खरीदने जा रहे हो तो वह 40-50 रुपए किलो मिलेंगे, तो वही राशन की दुकान पर आपको 5-10 रुपए किलो में मिल जाएंगे, तो कितना बड़ा तो सरकार ऐसा काम करती है अभी फिलाल तो यह स्कीम चल रही है कि सब के लिए फ्री में अनाज दे रही है कुछ मैनों के लिए फ्री में अनाज सरकार देती है लेकिन यह स्कीम कितने लोगों को पता होगी पता ही नहीं होता ना लोगों को कि ऐसे इग्नॉरेंस की वज़े से ऐसे समझो कि वह जानकरी न होने की वज़े से लोग वह government का ऐसा benefit उठा यह नहीं पाते सरकार benefit देती है लेकिन उनको मिलता यह नहीं है तो जिनकी वज़े से वह poor के poor ही रह जाते हैं ठीक है न कि अगर सरकार उन्हें free में अनाज दे रही है तो उनके पैसे बचेंगे न लेक of cash crop was encouraged while edible crops were reduced यहां पर ज्यादा तर जो है जो cash crops होते हैं न मतलब कि जल्दी बिक जाते हैं जिन से ज्यादा income होती है तो ऐसे crops का government ज्यादा development करती है जैसे कि cotton है, jute है, tobacco है तो इनका production गवर्मेंट ज्यादा बढ़ाती है, इनके लिए नहीं नहीं टेक्नोलोजी सरकार लेके आएगी, लेकिन जो एडिबल क्रॉप्स हैं, जो खाने के लिए जरूरी हैं, जैसे वीट, राइज या ऐसे जो भी क्रॉप्स हैं, इनके लिए गवर्मेंट बिल्कुल भी काम नहीं क और प्रोपर फूड नमिलने की वजह से या प्रोपर इकंब मिलने की वज़े से भी यह लोग पूँरी रह जाते हैं, अगर सरकार इन चीजों का भी गवलंट करें, ऐसे एडिबल क्रॉप्स का भी, तो इनका भी गवलंट हो जया और इनकी भी इंकंब बढ़न लेकिन सरक तीन एकनोमिक रिफॉर्म्स हुए थे मतलब तीन चेंजिस हुए थे जो थे लिबरलाइजेशन प्राइविटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन यह समझाते हैं आपने तीन चेंजेश तो इन changes की वज़े से हमने वो chapter में भी समझाता कि जो changes हुए न तो उससे हमारे इंडिया को फैदा तो हुआ लेकिन ज़्यादा तर जो rich person है न उन्हें ये benefit ज़्यादा हुआ poor person को ये benefit मिला नहीं तो इसकी वज़े से जो छोटी-छोटी industry में काम करने वाले लोग जो poor person है उनका कामकाज बंद हो गया तो इसकी वज़े से भी उनकी poverty बढ़ती गए बने पूरी country को फैदा हुआ लेकिन ऐसे poor person को इससे काफी नुकसान पहुचा था इनके बाद आता है वह आता है due to malnutrition and disease के जैसे हमने पहले भी बाट की थी के जो poor person होते है इन्हें proper food नहीं मिल पाता और इनकी वज़े से इनकी बॉडी में proper nutrition नहीं जाते और हमेशा ये malnutrition और disease में फसे रहते अलग-अलग बिमारीयों में ये लोग फसे रहते और बिमारी में फसे रहने के वज़े से जो properly इन्हें work करना चाहिए ना ये work वो नहीं कर पाते हैं अब जैसे अगर शरी ठीक रहेगा तो बाहर जाकर काम करके कुछ कमा भी सकते हैं लेकिन ये लोग ज्यादा तर करीब जो poor person होते हैं तो वो ज्यादा तर जो है वो बिमार कारियों में ही फसे रहते हैं तो इनकी वज़े से वह बाहर जाकर properly काम भी नहीं कर पाते हैं और अपनी poverty भी दूर नहीं कर पाते हैं ये इनमें problem आती है ना दूसरा आता है change in technology due to change in technology technology बदलने की वज़े से भी poverty increase होती है क्यों ऐसा क्योंकि जब नहीं technology आती है ना तो पु निकाल दिया जाता है और इनकी वज़े सही उनकी poverty और increase हो जाती है कि जैसे पहले जो काम हाथ से होता था तो दस लोग काम करते थे अब वही काम machine से हो रहा है तो दस में से 8 लोगों को निकाल दिया जाता है कि अब दो लोग खाली machine चलाएंगे तो वह 8 लोग तो होती है यह दूसरा ड्यूटू इंक्रीश इंपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉपॉ बढ़ रही है हर दिन 70,000 क्या उतनी ही नहीं नौकरिया भी रोज बढ़ती है 70,000 नहीं नौकरिया जो नहीं जॉब नहीं एंप्लोएमेंट क्रियेट होती है इतनी नहीं हो पाती न जिसकी वज़े से जो है वह अधिकतर लोग यहां पर कैसे हो जाते हैं और population ज़्यादा होने की वज़े से सरकार जो है वो इन सब के पास proper, क्या कह सकते हैं हम लोग के प्रॉपर facilities भी नहीं दे पाती, घर की facilities, साफ पानी की facilities या फिर सैनिटेशन की facilities इनको नहीं दे पाती, और इनने घर वगेरे साफ पानी वगेरे नहीं मिलता, तो यह क्या करते ह जैसे एरियाओं में जाकर रहने लग जाते हैं, बरबर ना, और इनसे government की problem और ज़्यादा create हो जाती है, और ज़्यादा बढ़ जाती है, तो इसकी वज़े से poverty का एक reason वो यह population भी कहलाता है, समझाई बात, तो देखो, आज जैसे हमने यह poverty के reasons देखे, poverty का meaning वगेरे हमने स देखेंगे, ओके, थैंक्यू